australia के Visit Visa को कैसे आप work visa में कन्वर्ट कर सकते हो। बेसिकली इसके तीन मेथड है। पहला ये है कि ऑनलाइन जॉब पोर्टल के थ्रू इंडिया या पाकिस्तान में बैठे बैठे आप जॉब्स के लिए अप्लाई करो। जब आपको कोई इंटरव्यू शेड्यूल हो जाएगा और आपकी जॉब फाइनलाइज हो जाएगी तो आपका एम्प्लॉयर आपको स्पॉन्सरशिप दे देगा और आपको work visa मिल जाएगा। इसी में जो दूसरा मेथड हो सकता है कि आपको जॉब मिल गई बट आपका एम्प्लॉयर आपसे इंटरव्यू के लिए बुला रहा है, तो आप टूरिस्ट वीजा के थ्रू आप australia जाओ, इंटरव्यू दो, वहां पे अपनी सारे डॉक्यूमेंट फॉर्मेलिटीज को कंप्लीट करो और आपका एम्प्लॉयर आपके बिहाफ पे आपका work visa प्रोसेस करा देगा। ये बहुत इजी मेथड है, ज्यादातर लोग यही बताएंगे। जो दूसरा मेथड है आपको लोग नहीं बताते हैं कि अगर आप australia गए, सब क्लास 600 पे गए तो तकरीबन आप तीन महीने तक रह सकते हो। तो तीन महीने में आपके लिए आसान हो जाएगा कोई भी लोकल कंसल्टेंसी ढूंढना और उसके थ्रू अप्लाई करना, तो आपके लिए ज्यादा चांसेस होंगे। आप साइड बाय साइड खुद भी अप्लाई कर सकते हो, बट मैं आपको जरूर रिकमेंड करूंगा कि लोकल जो कंसल्टेंसी है उनके थ्रू जरूर जाएं। हो सकता है वो आपसे कुछ चार्जेस लें या आपकी सैलरी में से कट लें, बट वो मेथड आपके लिए ज्यादा इजी रहेगा और उनके पास ऑलरेडी जॉब्स होती हैं। तो दूसरा ये मेथड आप जरूर ट्राई करना अगर आप australia जाने का सोच रहे हो टूरिस्ट वीजा पे और उसको work visa पे कन्वर्ट कराओगे, do check this. और जो तीसरा मेथड है बहुत ज्यादा कॉमनली यूज करा जाता है कि australia में अपन Visit Visa सब क्लास 600 पे जाते हैं, उसके बाद बहुत सारे लोग बड़े कोर्सेज में एडमिशन ले लेते हैं as a student, like two year one year, या फिर छोटे कोर्सेज लाइक सिक्स मंथ एट मंथ में भी आप एडमिशन ले सकते हैं। तो आपके पास बेसिकली तीन मंथ का इनिशियल टाइम हो गया Visit Visa वाला, और सिक्स टू एट मंथ आपके पास आपके कोर्स या कोई भी डिप्लोमा का टाइम हो गया। तो आठ से नौ या दस महीने में बहुत आसान हो जाता है कोई भी लेजिट एम्प्लॉय ढूंढना जो कि आपके लिए स्पॉन्सरशिप कर देगा। एक और एडिशनल चीज ये है कि australia में बहुत सारे इंडियन पाकिस्तानी आपको मिल जाएंगे जो कि अपना बिजनेस सेटअप कर रहे हैं, तो वो शायद आपको आराम से जॉब ऑफर कर सकते हैं, या आप कंसल्टेंसी के थ्रू भी बहुत सारी जॉब मिल जाएंगी। छह से आठ महीने का टाइम काफी ज्यादा होता है, आपको आराम से जॉब मिल जाएगी, इतनी दिक्कत नहीं होगी। और वैसे भी australia में करंटली बहुत सारी जॉब है जहां पे लोग जॉब ढूंढ रहे हैं। इंडिया की जो कंसल्टेंसी है उन पे मैं टू बी ऑनेस्ट बहुत ज्यादा भरोसा नहीं करता हूं। मैं हमेशा आपको रिकमेंड करूंगा कि आप खुद डायरेक्टली जॉब के लिए अप्लाई करें और वीजा प्रोसेसिंग या बाकी चीजों में एक कंसल्टेंट की आप हेल्प ले सकते हैं, बट ऑन साइट वाले कंसल्टेंट की हेल्प लेना ज्यादा रिकमेंडेड है क्योंकि उसके पास वो जॉब होंगी। जो बंदा इंडिया में बैठ के हायरिंग कर रहा है मतलब उसमें से आधे से ज्यादा फर्जी हैं।